हेलो फ्रेंड्स, बहुत बहुत स्वागत है आपका ABC ACADEMY पर। फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में आप सड़सठवीं बीपीएससी के लिए, जो कि आपका अक्टूबर 2021 में होना है, उसके लिए टॉप 25 क्वेश्चन देखने वाले हो। हर एक सवाल के साथ कुछ उसके बारे में बताया गया है, यानी उसका एक्सप्लेनेशन भी है, आप उसे भी ध्यान से सुनने की, समझने की कोशिश करिएगा। आइए देखिए बिना टाइम बर्बाद किए हुए सबसे पहला सवाल, और क्लास के लास्ट में मैं आपको कुछ बातें बताऊंगा आपकी बीपीएससी के लिए। पहले आप हर एक सवाल को अच्छे से देख लीजिए। सबसे पहला सवाल है कि निम्नलिखित में से कौन सा राष्ट्रीय उद्यान एवं राज्य सही सुमेलित नहीं है? ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा सही जवाब, हेमिस। हेमिस जम्मू कश्मीर में नहीं होकर कहाँ पर है यह? यह आपका लद्दाख में है। कहाँ पर? जम्मू कश्मीर में नहीं होकर कहाँ पर है? लद्दाख में है। देखिए भारत में टोटल 105 नेशनल पार्क है। कितना है? 105 नेशनल पार्क है। 105वां की अगर आप बात करेंगे तो कूनो जो कि मध्य प्रदेश में है, यह 105वां है, ध्यान रखिएगा इस बात का। ये जो नोकरेज रीज देख रहे हो यह मेघालय में सही है, मरीन गुजरात में सही है, और कूनो मध्य प्रदेश में जो कि आपका 105वां राष्ट्रीय उद्यान है। ये तीनों सही मिला हुआ है, बट हेमिस कहाँ पे है? तो लद्दाख में है। पहले जम्मू कश्मीर में ही था, बट अब लद्दाख में है, जो कि वो क्या है, केंद्र शासित प्रदेश बन चुका है। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन, सदाबहार क्रांति का संबंध किससे है? ऑप्शन नंबर आपका डी हो जाएगा सही जवाब। सदाबहार क्रांति का संबंध द्वितीय हरित क्रांति से है। किससे है? द्वितीय हरित हरित क्रांति से है। इसमें क्या होता है थोड़ा सा यह जान लीजिए। इसका जो प्रमुख पार्ट है वो जैविक कृषि, आधुनिक सिंचाई और जैविक जैविक कृषि और आधुनिक सिंचाई इसका मेन पार्ट है, ध्यान रखिएगा। किसका? द्वितीय हरित क्रांति का। ऑप्शन नंबर डी आपका सही जवाब हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा खरीफ फसल नहीं है? देखिए खरीफ की फसल में कौन कौन सा आता है? तो आपका आता है चावल, मोती, बाजरा, मक्का, कपास, गन्ना, सोयाबीन और मूंगफली होता है। ध्यान रखिएगा किसमें कौन सा होता है ये? यह आपका खरीफ की फसल है। सोयाबीन जो है यह क्या है? खरीफ की। बट यहाँ पे सरसों ऑप्शन नंबर ए जो है यह आपका हो जाएगा कौन सा? यह रबी की फसल है। ध्यान रखिएगा सरसों कौन सा है? रबी की फसल है। अब सवाल है कि रबी की फसल कौन कौन सा होता है? तो गेहूं, जौ, चना और आपका ऑप्शन नंबर ए सरसों, ये कौन सा है? तो ये रबी की फसल है, ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा महाद्वीप गोंडवाना लैंड का भाग नहीं है? तो आपका क्या हो जाएगा? Option number A Asia. Asia Gondwana land का पार्ट नहीं है। सवाल है कि यह किसका है? तो यहाँ पे मैं लिख रहा हूँ, यह आपका हो जाएगा लारेशिया का पार्ट है। किसका है? लारेशिया का पार्ट है। और ये जो अफ्री, अफ्रीका है, अंटार्कटिका है, मेडागास्कर है, ये सारा कौन सा आपका हो जाएगा? किसका किसका हो जाएगा? तो गोंडवाना लैंड का ये तीनों पार्ट है, ध्यान रखिएगा। एशिया किसका है? लारेशिया। बहुत ज़्यादा वीवीआई क्वेश्चन है, ध्यान रखेंगे इस बात का। नेक्स्ट क्वेश्चन, पारिस्थितिकी तंत्र में ऊर्जा का स्रोत क्या है?
ऑप्शन नंबर आपका क्या हो जाएगा? ए हो जाएगा सही जवाब। सौर विकिरण जो है ये किसका है? पारिस्थितिकी पारिस्थितिकी तंत्र में ऊर्जा का स्रोत है। कौन सा? सौर विकिरण। नेक्स्ट क्वेश्चन, तीनों गोलमेज सम्मेलनों में भाग लेने वाले व्यक्ति थे, कौन थे बताइए। देखिए तेज बहादुर सप्रू और बी आर अंबेडकर साहब, ये दोनों जो हैं, ये दोनों तीनों गोलमेज सम्मेलनों में भाग लेने वाले व्यक्ति हैं, ठीक है। और देखिए तेज बहादुर बहादुर सप्रू जो हैं, इनके बारे में थोड़ा सा यहाँ पे लिख रहा हूँ। इन्होंने जब गोलमेज सम्मेलन में भाग लिया था तो इन्होंने लिबरल पार्टी नाम से, लिबरल लिबरल पार्टी के नाम से और बी आर अंबेडकर साहब ने इंडिपेंडेंट लेबर पार्टी, कौन सा? इंडिपेंडेंट इंडिपेंडेंट लेबर पार्टी नाम से नाम से जो आ, मतलब पार्टी था उनका ये नेतृत्व किए थे। किसने? बी आर अंबेडकर साहब ने और तेज बहादुर सप्रू ने लिबरल पार्टी का। तो ऑप्शन नंबर आपका ई हो जाएगा सही जवाब, एक से अधिक, यानी तेज बहादुर सप्रू और बी आर अंबेडकर इन दोनों ने तीनों गोलमेज सम्मेलनों में भाग लिए थे। नेक्स्ट क्वेश्चन, भगत सिंह और बटुकेश्वर दत्त केंद्रीय विधानसभा में बम फेंके थे, आपको पता होगा। सवाल है यहाँ पे कि किस डेट को फेंका था बताइए। ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा सही जवाब, 8 अप्रैल उन्नीस सौ उनतीस को। कब? 8 अप्रैल उनतीस उन्नीस सौ उनतीस को भगत सिंह और बटुकेश्वर दत्त ने केंद्रीय विधानसभा में बम फेंके थे। नेक्स्ट क्वेश्चन, यदि कोई वस्तु वृत्ताकार पथ में घुमाई जाती है तो उस पर किया गया कार्य बताइए क्या होगा। आप चाहें तो यहाँ पे अपना वीडियो को आप रोक लीजिएगा। क्या हो जाएगा आपका सही जवाब? ऑप्शन नंबर ए शून्य होगा, शून्य होगा। क्या होगा? शून्य। क्यों? क्योंकि देखिए, क्योंकि वृत्ताकार पथ में अगर एक चक्कर में जो विस्थापन होता है ना वह शून्य ही होता है, इसी वजह से क्या हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए सही जवाब। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रतिध्वनि सुनने के लिए श्रोता एवं परावर्तक सतह के बीच न्यूनतम दूरी होनी चाहिए, कितनी होनी चाहिए? ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा सही जवाब, 17 मीटर। कितना होना चाहिए? कम से कम 17 मीटर होना चाहिए। और एक बात का ध्यान रखेंगे कि ध्वनि का कान पर जो प्रभाव रहता है वह एक बटे दस सेकेंड तक रहता है। ध्यान रखिएगा, एक बटे दस सेकेंड तक ध्वनि का असर कान पर रहता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, विरंजक चूर्ण और डीडीटी के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है बताना है। ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा सही जवाब, दोनों में क्लोरीन यौगिक होता है। ध्यान रखिएगा दोनों में क्या होता है? क्लोरीन यौगिक होता है। ऑप्शन नंबर सी सही जवाब हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, वह तत्व जो रक्त में नहीं पाया जाता है, तांबा हो जाएगा सही जवाब, ऑप्शन नंबर सी। तांबा क्या होता है? रक्त में नहीं मिलता है, नहीं पाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, राष्ट्रीय पेंशन प्रणाली निजी क्षेत्र के अंतर्गत से जुड़ने की अधिकतम आयु निम्नलिखित में से सही है, बताइए कौन सा सही है?
देखिए पहले क्या था, साठ वर्ष था, ऑप्शन नंबर बी पहले सही होता, पहले साठ वर्ष था, बट अब कितना उसको पाँच साल और बढ़ाकर पैंसठ साल कर दिया गया है। ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा सही। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में से भारत के किस राज्य में सर्वप्रथम राष्ट्रपति शासन का प्रयोग किया गया? देखिए सबसे पहले पंजाब में किया गया था। पंजाब में सबसे पहले राष्ट्रपति शासन का प्रयोग हुआ था उन्नीस सौ इक्यावन ईस्वी में। ध्यान रखिएगा, ऑप्शन नंबर सी सही जवाब हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि वॉइसेज ऑफ डिसेंट पुस्तक के लेखक या फिर लेखिका कौन है? तो क्या हो जाएगा सही जवाब? Romila Thapar, option number C सही जवाब हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, किताब उल यामिनी किसकी रचना है? क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर आपका सी सही जवाब, उतबी के द्वारा लिखा गया है किताब उल यामिनी। नेक्स्ट क्वेश्चन, पोलावरम बहुउद्देशीय योजना किस नदी पर स्थित है? ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा सही जवाब, गोदावरी नदी पर। पोलावरम बहुउद्देशीय योजना गोदावरी नदी पर है। और एक बात जान लेंगे कि इसी को इंदिरा सागर बांध परियोजना भी कहते हैं। कौन सा कहते हैं? इंदिरा सागर बांध। ध्यान रखेंगे, इंदिरा सागर बांध कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, तरंग दैर्घ्य का एस आई मात्रक क्या है? क्या हो जाएगा आपका सही जवाब? मीटर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी सही जवाब। तरंग दैर्घ्य का एसआई मात्रक क्या होता है? मीटर होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किस कोशिका अंग से लाइसोसोम बनता है, आपको बताना है। तो ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा, गोल्जी काय से क्या होता है? लाइसोसोम बनता है, ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन, अशोक के अभिलेखों की भाषा क्या है? देखिए अशोक के अभिलेख की भाषा ऑप्शन नंबर बी प्राकृत माना, मतलब प्राकृत है, ठीक है। ध्यान रखेंगे कि जो अभिलेख है, इस अभिलेख को ब्राह्मी, आर्मेइक, खरोष्टी, यूनानी लिपि में लिखा गया है, ठीक है। भारत से जो बाहर कुछ शिलालेख मिला है ना, उसका जो लिपि है वो खरोष्टी, यहाँ पे लिख दे रहा हूँ उसका खरोष्टी और आर्मेइक हो जाएगा, ठीक है। भारत से बाहर इन दोनों लिपि में मिला लिखा हुआ मिला है। मगर अगर क्वेश्चन आपका आता है कि अशोक के अभिलेख की भाषा क्या है, तो ऑप्शन नंबर बी प्राकृत सही जवाब हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस वंश के शासकों ने सर्वप्रथम शीशे के सिक्के जारी किए? ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा सही जवाब, सातवाहनों ने। सातवाहनों ने सबसे पहले क्या किया था? शीशे के सिक्के जारी किए थे। इसके अलावा उन लोगों ने क्या किया था, देखिए, चांदी, तांबा और पोटीन के सिक्के भी चलाए थे, ध्यान रखेंगे। और यह अगर सवाल आ जाए कि इन सिक्कों पर किस चीज़ का पिक्चर बना हुआ मिला है, तो ध्यान रखेंगे कि मछली का और मछली, शंख और जहाज का चित्र मिला है, ठीक है। अगर मछली, शंख और जहाज का चित्र मिला हुआ आपको सिक्का मिले तो आप समझ जाएंगे किस चीज, किस वंश से संबंधित है वो, तो सातवाहनों के द्वारा वो चलाया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत में सामंतवाद का उदय किस काल में हुआ? ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा सही जवाब, गुप्त काल के अंत समय में। ध्यान रखेंगे सामंतवाद का उदय भारत में कब हुआ था, तो गुप्त काल के अंत समय में हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन, मक्का के उत्पादन में बिहार का शीर्ष जिला है, क्या हो जाएगा सही जवाब? देखिए तीन मैं आपको बता दे रहा हूं। सबसे पहला आपका हो जाएगा कटिहार, दूसरा आपका हो जाएगा पूर्णिया और तीसरा आपका हो जाएगा अररिया। ये तीनों जिला पूर्णिया बिहार के जो हैं ये मक्का के उत्पादन में टॉप पर हैं, ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन, बिहार के कुल भौगोलिक क्षेत्र का लगभग कितना प्रतिशत हिस्सा परती भूमि के अंतर्गत है? 11.1% सही जवाब हो जाएगा। बिहार का जो कुल भौगोलिक क्षेत्र है उसका लगभग 11.1% एरिया जो है वो परती भूमि है, ध्यान रखेंगे। ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा सही जवाब। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय जनगणना 2011 के अनुसार बिहार का न्यूनतम पुरुष साक्षरता वाला जिला कौन सा है? ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा सही जवाब, पूर्णिया। पूर्णिया सबसे ज़्यादा मतलब कम पढ़ा हुआ पुरुष वाला जिला है, ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट और आज का लास्ट क्वेश्चन, तवा नदी किसकी सहायक नदी है बताना है। नर्मदा हो जाएगा सही जवाब, ऑप्शन नंबर बी। तवा जो है वो नर्मदा नदी की सहायक नदियां हैं। और तवा के अलावा अगर आप जानना चाहें तो मैं यहाँ पे कुछ लिख दे रहा हूँ जो कि वीवीआई है। देखिए दूधी, हिरन, शेर, शक्कर और आपका हो जाएगा ये, एक होता है, एक है बरना, बरना नदी हो जाएगा, और एक आता है आपका कुमार माचक करके, कुमार या कोनार करके है, देख लीजिएगा, कुमार या फिर आपका कोनार माचक करके एक नाम है, यह मतलब यह भी सहायक नदियां हैं, ध्यान रखेंगे। और मध्य, ये आप जानते हैं कि नर्मदा नदी कहाँ पर, तो मध्य प्रदेश की जीवन रेखा इसे कहा जाता है, और यह मध्य प्रदेश और गुजरात में बहने वाली एक नदी है, ठीक है, ध्यान रखेंगे इस बात का। अब देखिए टॉप 25 क्वेश्चन आपने देख लिया। सड़सठवीं बीपीएससी जो कि आपका अक्टूबर 2021 में संभावित है कि हो जाएगा अगर सारा कुछ सिचुएशन कोरोना का सही रहा तो।
अब ABC ACADEMY के बारे में थोड़ा सा आप जान लीजिए। ABC ACADEMY सड़सठवीं बीपीएससी के लिए आपका जो भी मतलब मटेरियल होगा वो प्रोवाइड कर रहा है और प्रोवाइड करेगा। अक्टूबर तक में आपको बहुत सारा मटेरियल ABC ACADEMY पर दिया जाएगा आपके सड़सठवीं बीपीएससी के लिए। अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप कर लीजिएगा, अगर आप बीपीएससी की तैयारी कर रहे हैं तो। अभी मैं जो भी क्वेश्चन बता रहा हूँ उसके बारे में थोड़ा थोड़ा सा फैक्ट बताते चलता हूँ। कुछ टाइम के बाद जब आपका बीपीएससी बहुत पास रहेगा तो मिनिमम फिफ्टी सेट आपको देखना है ABC ACADEMY पर, और जो भी सेट रहेगा उसमें बहुत कम टाइम में बहुत ज़्यादा क्वेश्चन आपको करवाया जाएगा। अभी थोड़ा बहुत आपको एक्सप्लेनेशन दिया जा रहा है। अगर आपको किसी तरह का परेशानी या कुछ डाउट हो तो आप कमेंट करके पूछ लीजिएगा। अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो ABC ACADEMY के साथ ज़रूर बने रहिएगा। सड़सठवीं बीपीएससी में आपका ABC ACADEMY बहुत थोड़ा बहुत दो थोड़ा कहिए या थोड़ा बहुत जो भी कहिए आप, मदद ज़रूर करेगा। ध्यान रखेंगे इस बात का। ठीक है फ्रेंड्स, आशा करता हूँ वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत thanks.